subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Welcome friends, सो स्वागतम दोस्तों। आज का ये video antibiotic medicine के सीरीज़ का video है, जिसमें हम जानेंगे एक टेबलेट के बारे में जो टेबलेट दो अलग अलग antibiotic दवाओं का कॉम्बिनेशन है और वे दवाइयां हैं cefpodoxim प्रोक्सिटेल तथा ofloxacin. इसी टेबलेट की पूरी डिटेल हम इस video में जानेंगे, जैसे कि ये दोनों दवाइयाँ क्या है, किस तरह से कार्य करती है, इस टेबलेट को मेडिकल स्टोर पे किस नाम से हम खरीद सकते हैं, कितने रुपए में मिल जाती है, साथ ही इसके यूजर्स को पूरी विस्तार से क्या क्या इसके यूज़ होते हैं, मुख्य रूप से किन किन बीमारियों में दिया जाता है, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, डोजेज क्या होती है। साथ ही हम video में जानेंगे cefpodoxim प्रोक्सिटेल तथा सिफिक्सिम, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इन दोनों में कौन सा बेहतर है, कौन सा देने पर अच्छा रिजल्ट मिलता है, ये सभी बातें और इसके अलावा भी अन्य महत्वपूर्ण बातें इस video में हम जानेंगे। इस video को बिना स्किप किए अंत तक देखें। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, video पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ video को like और share करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस टेबलेट में cefpodoxim प्रोक्सिटेल cefpodoxim का ही एक एक्टिव एस्टर प्रोड्रग है जो थर्ड जनरेशन सिफालोस्पोरिन दवा है। यह मुख्य रूप से ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जैसे स्ट्रेप्टोकोकाई, स्ट्रेप्टोकोकाई एरिसस, इन तरह के बैक्टीरिया के द्वारा होने वाले infection को ठीक करने के लिए प्रयोग लिया जाता है। और इस टेबलेट में जो ofloxacin है, जो फर्स्ट जनरेशन फ्लूरोक्विनोलोन क्लास की दवा है, जो बैक्टीरिया के रिपेयरिंग प्रोसेस को रोककर bacterial infection को ठीक करने का कार्य करती है। अगर इस टेबलेट के strength की बात करें, किन किन strength में अवेलेबल है, तो मुख्य रूप से दो strength में अवेलेबल है, जिसमें पहले strength जिसमें cefpodoxim 100 मिलीग्राम तथा ofloxacin भी 100 मिलीग्राम होता है, इसे पीडियाट्रिक strength भी कहते हैं। और जो दूसरी strength है वो cefpodoxim 200 मिलीग्राम तथा ofloxacin 200 मिलीग्राम, इसे एडल्ट strength भी कहते हैं। अगर बात करें इस टेबलेट को जब भी हम मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो किस नाम से मिल जाएगी, तो वह नाम होते हैं इसके पॉपुलर brand name. और जो नाम है उसमें gudcef plus tablet, doxof O tablet, swich O tablet, zedocef O tablet, macpod O tablet और इसके अलावा भी कई अन्य नाम भी मार्केट में अवेलेबल है, जो भी आपको आसानी से मिले, इजीली मिले, उसे आप खरीद सकते हैं, क्योंकि जो दवा का मूल नाम रहता है वो cefpodoxim तथा ofloxacin ही रहता है। कोई भी ब्रांड आप खरीद सकते हैं। अगर इसके प्राइस की बात करें कितने रुपए में मिल जाती है, तो जैसा आप सभी को पता है दवा की जो प्राइस होती है brand to brand, company to company अलग होती है। यहाँ पर हम strength के अकॉर्डिंग एवरेज प्राइस को जान लेते हैं। जो पीडियाट्रिक डोज strength है 100 मिलीग्राम की, वह आपको लगभग पंद्रह रुपये से बीस रुपये की एमआरपी में प्रति टेबलेट मिल जाती है। और जो एडल्ट की strength है जिसमें 200 मिलीग्राम cefpodoxim तथा 200 मिलीग्राम ofloxacin है, ये आपको बीस रुपये से लगाकर पच्चीस रुपये में प्रति टेबलेट मिल जाएगी। कोई भी टेबलेट आपको ईजिली मिले उसे आप खरीद सकते हैं, वो सभी का जो असर है वो सेम ही होगा। अब video में आगे इसकी यूजेस को जान लेते हैं, किन किन बीमारी में इसका प्रयोग लिया जाता है। जैसा कि एंटीबैक्टीरियल दवा है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। सभी प्रकार के bacterial infection ये ठीक करता है, लेकिन जो मुख्य रूप से bacterial infection है वह कौन कौन से, उन्हें हम जान लेते हैं। उसमें रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होने वाले इन्फेक्शन, जननांगों में होने वाले इन्फेक्शन, इसके अलावा भी कई अन्य इन्फेक्शन भी है। अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन की बात करें तो उसमें यदि किसी व्यक्ति को न्यूमोनिया हो गया हो, जो एक लंग्स की डिजीज़ है, इसमें लंग्स में पानी बढ़ जाता है, पस हो जाती है, साथ ही टाइटनेस चेस्ट में लगना, दर्द होना, बुखार आना, श्वास बहुत तेज़ आना या डिफ़िकल्टी रहना, इस तरह से समस्या होती है। इस स्थिति में यह टेबलेट दी जाती है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को ब्रोंकाई में जो श्वास नली इसमें इन्फेक्शन हो गया हो, जिस कारण से सूजन आ गई हो, तो उसे भी ठीक करने के लिए दिया जाता है। और कोई पेशेंट है जिसको गले में इन्फेक्शन हो गया, जिससे टॉन्सिलाइटिस या फेरेंगाइटिस हो गया हो, तो उस समय में भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और इस समय जो ईएनटी डॉक्टर है, डॉक्टर उनकी ये फर्स्ट चॉइस मेडिसिन होती है गले के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए। और साथ ही जो ईएनटी डॉक्टर है, कान का जो इन्फेक्शन में ओटाइटिस मीडिया का इन्फेक्शन है, उसमें अगर इन्फ्लामेशन हो जाए, पस बढ़ जाए, तब भी यह टेबलेट एडवाइस करते हैं। अगली जो डिजीज़ है वो जननांगों से जुड़ी हुई समस्या है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन सिस्टम से, जिसमें सबसे पहला है यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन, जिसमें व्यक्ति को किडनी से लगाकर मूत्र मार्ग कहीं पे भी इन्फेक्शन हो जाएगा, जिस कारण से पेशाब में जलन होना, दर्द होना, पस लाइक फॉर्मेशन आना, रुक रुक कर पेशाब आना, लोअर एब्डोमिनल पेन होना, ये कुछ समस्याएं होती है, उस समय यह एडवाइस किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं में पीआईडी, पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ नाम की बीमारी होती है। ये कमर के नीचे का जो एरिया है इसमें महिलाओं को दर्द होता है, वाइट डिस्चार्ज महिलाओं को हो सकता है, साथ ही महिलाओं में पेशाब में जलन होने जैसी स्थिति भी हो सकती है, तो उस समय भी यह टेबलेट दी जाती है। और पीआईडी को अगर समय रहते ठीक नहीं किया जाए तो ये सीवियर स्टेज में पहुंच जाती है, जिसे हम क्लामाइडिया तथा गोनोरिया कहते हैं। और यह दोनों बीमारियां ही महिलाओं तथा पुरुषों में देखी गई है। ये जननांगों से जुड़ी हुई समस्याएं, अगर पुरुषों में क्लामाइडिया की समस्या होती है तो पुरुषों के टेस्टिस में सूजन आ जाती है, यूरिन के साथ पस आने लगती है। साथ ही महिलाओं में जब होती है तो यूरिन में जलन होना, पस आना, साथ ही जननांगों में सूजन आ जाने जैसी समस्या होती है। और ये सभी सिम्टम्स भी गोनोरिया के भी सेम है। तो इस स्थिति को भी ठीक करने के लिए यह दवा एडवाइज की जाती है। और महिलाओं में एक और बीमारी है जिसे सर्विसिटिस कहते हैं। इस समय महिलाओं के जननांगों में सूजन आना, डिस्चार्ज होना तथा शारीरिक संबंध बनाते समय उन्हें दर्द होने जैसी समस्या होती है, तब भी यह टेबलेट एडवाइस की जाती है। और इन सभी के अलावा एक और बीमारी है जो प्रमुख है, इसमें आपने कभी ना कभी इसका यूज़ देखा होगा, वह है टाइफॉइड फीवर को ठीक करने के लिए, जिससे टाइफॉइड को हम हिंदी में मोती जरा भी कहते हैं।
इस बुखार में व्यक्ति को 104 डिग्री के लगभग बुखार होता है, भूख नहीं लगना, उल्टी जैसा लगना, हथेली पाँव तली में जलन रहना, कमजोरी सा लगना, इस तरह की स्थिति होती है। इस स्थिति को ठीक करने के लिए यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है। साथ ही दोस्तों, टाइफॉइड फीवर के लिए मैंने एक कंप्लीट video बनाया जिसमें टाइफॉइड फीवर क्या है, किस लक्षणों से हो, क्या कारण से होते हैं, इसके क्या क्या लक्षण हैं, कंप्लीट ट्रीटमेंट क्या दिया जाता है, इसमें इंजेक्शन, टेबलेट सभी के बारे में बताया। साथ ही क्या क्या खान पान लिया जाना चाहिए इसके बारे में बनाया बताया। यदि आप कोई देखना चाहते हैं पूरी डिटेल तो ऊपर I card पर क्लिक करके टाइफॉइड फीवर के ट्रीटमेंट के बारे में जान सकते हैं। और इन सभी इन्फेक्शन के अलावा भी इस टेबलेट का प्रयोग अन्य जो bacterial infection है, जैसे आंखों में होने वाला इन्फेक्शन, बोन तथा बोन जॉइंट में होने वाला इन्फेक्शन, स्किन तथा सॉफ्ट टिश्यू में होने वाला इन्फेक्शन, इन सभी में तो इनके अलावा भी अन्य इन्फेक्शन में भी किया जाता है, क्योंकि एंटीबैक्टीरियल दवाएं सभी प्रकार के एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन को ये ठीक करती है। अब video में आगे इसकी डोजेस को जान लेते हैं, कितनी मात्रा में डॉक्टर द्वारा ये एडवाइस की जाती है। अगर पीडियाट्रिक डोज की बात करें, जो 100 मिलीग्राम कॉम्बिनेशन की टेबलेट है, 12 साल से कम उम्र के बच्चे को तथा 6 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे को दी जाती है। सुबह शाम ये टेबलेट दी जाएगी। और एडल्ट की अगर बात की जाए तो 200 मिलीग्राम की कॉम्बिनेशन टेबलेट है, यह दी जाएगी, यह भी सुबह शाम ही दी जाती है। इस टेबलेट को हमेशा खाने के बाद ही लेना होता है, क्योंकि antibiotic दवा गैस्ट्रिक इरिटेशन करती है अगर खाने के पहले लेता हूँ। और अगर ड्यूरेशन की बात की जाए तो सामान्य तौर पर 5 से 7 दिन तक दिया जाता है। और यदि किसी व्यक्ति को 7 दिन में अच्छा फ़ायदा नहीं हो तो उसे 14 दिन भी दिया जा सकता है। यह टेबलेट बच्चों में, बुजुर्गों में तथा वयस्कों में सभी में दिया जा सकता है, लेकिन यदि कोई प्रेग्नेंट वुमन है उनमें नहीं दिया जा सकता। रीज़न अगर जाने, हालांकि इसमें जो cefpodoxim प्रोक्सीटेल है, सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है, बिल्कुल सेफ है, महिलाओं में दी जा सकती, प्रेगनेंसी में दी जा सकती। लेकिन जो साथ में ofloxacin है, ये फ्लूरोक्विनोलोन क्लास की दवा, इसे प्रेगनेंसी में बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए, नहीं दिया जाना चाहिए। और यहाँ पर ये दोनों कॉम्बिनेशन में, इसलिए यह टेबलेट प्रेगनेंसी में नहीं दी जाएगी। अब यहाँ हम बात करते हैं cefpodoxim प्रोक्सीटेल तथा जो सिफिक्सिम है, इन दोनों में क्या कंपेरिजन है, कौन सा बेहतर है। अगर बात करें इन दोनों के ग्रुप की, तो ये दोनों ही सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है, थर्ड जनरेशन की दवा है, और ये दोनों ही सिर्फ और सिर्फ ओरल प्रिपरेशन में ही अवेलेबल है, जो कि सिफेलेक्सिन तथा सेफाड्रोक्सिल इन दोनों से सुपीरियर है। लेकिन जब इन दोनों के कंपैरिजन की बात आती है तो इसका एक ट्रायल किया गया था जिसमें सिफिक्सिम तथा cefpodoxim दोनों सेम अलग अलग मरीजों को दिए गए थे, सेम इंडिकेशन के लिए दिए गए थे। उस समय cefpodoxim का जो बैक्टीरियल इरेडिकेशन था उसका परसेंटेज था 93.4% और जो सिफिक्सिम था इसका परसेंटेज था 83.9%। तो यहाँ पर देखा गया है कि जो बैक्टीरिया को मारने के लिए तथा बीमारी को ठीक करने के लिए जो cefpodoxim है अच्छा असर का रख रहा है। इस कारण से हम यहाँ कह सकते हैं कि सिफिक्सिम के मुकाबले अगर cefpodoxim दिया जाए तो अच्छा असर करेगा। साथ ही cefpodoxim तथा ofloxacin कॉम्बिनेशन की जो टेबलेट है और जो सिफिक्सिम ofloxacin कॉम्बिनेशन की टेबलेट है उसमें अगर cefpodoxim ofloxacin tablet दी जाए तो आपको पेशेंट में अच्छा रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा।
अब video के लास्ट में इसके साइड इफेक्ट को जान लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को दस्त लग सकती है, नोजिया, वोमिटिंग हो सकती है, पेट दर्द हो सकता है, पेट में गैस बन सकती है, हार्ट बर्न मतलब आहार नाल में जलन हो सकती है, स्किन एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है जिसमें रेडनेस होना, खुजली होना, स्किन रैशेस होना, डायरिया दस्त लग सकती है, ब्लैक टेरी कलर का स्टूल हो सकता है। ये कुछ समस्याएं साइड इफेक्ट के तौर पर देखने के लिए मिल सकती है। और इसके अलावा भी किसी अन्य प्रकार की अगर साइड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले जिससे कि आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी cefpodoxim तथा ofloxacin कॉम्बिनेशन की टेबलेट के बारे में। video को यही खत्म करता हूँ, मिलते हैं ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग video में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।